हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम गृह विज्ञान का आ, कक्षा दस Class-10th गृह विज्ञान का चैप्टर नंबर नाइन जिसका नाम है कपड़ों की देखरेख तथा उनका रखरखाव। ठीक है, यूनिट फोर जो है, इकाई फोर हमारे वस्त्र का ये पहला चैप्टर है। ठीक है, और पूरी बुक का नाइन चैप्टर है, care and maintenance of fabrics. पाठ का सार देखते हैं। पाठ के सार में बताया गया कि वस्त्रों का महत्व सभी जानते हैं, मतलब कपड़ों की जो महत्व है, वैल्यू है, वो सभी जानते हैं। हमारे जो वस्त्र होते हैं हमें मौसमी सुरक्षा प्रदान करते हैं, साथ के साथ हमें सुंदरता भी प्रदान करते हैं। आजकल तो कपड़े पहनने का फैशन ही बिल्कुल चेंज हो चुका है, आप सभी जानते हैं। हम अलग-अलग मौसम में अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। इसी प्रकार अलग-अलग अवसरों पर, जैसे शादी हो गया या कोई भी और ओकेजन हो गया, अवसर हो गया, उस पर भी हम अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। इन कपड़ों का रख रखाव भी एक कला है, अगर हम सही से रख रहे हैं तो, है ना। साफ सुंदर कपड़े हमारे व्यक्तित्व को निखारते हैं। व्यक्तित्व का मतलब हमारी एक क्या रहने का तरीका हमारा है ना, किस तरह के इंसान है हम, वो बताता है। जब हम कपड़े पहनते हैं तो वो गंदे भी होते हैं। अक्सर गंदे कपड़ों को हम धोकर साफ करते हैं, या कुछ ऐसे कपड़े होते हैं जिन्हें हम ड्राई क्लीन कराते हैं, या कुछ वस्त्र ऐसे भी होते हैं जिन्हें हम कई बार पहन लेते हैं और उसके बाद धोते हैं। यह निर्भर करता है कि हम किस मौसम में कपड़े पहन रहे हैं। यदि मौसम गर्मी का है और बहुत पसीना आता है तो हम कपड़ों को अवश्य धो धोते हैं और धोना पड़ेगा ही आपको, नहीं धोगे तो मैं बदबू करेगा, स्मेल करेगा। ठीक है, यदि मौसम अच्छा है तो हमें या उन्हें क्या करते हैं, हम बिना धोए दोबारा पहन सकते हैं, जैसे ठंड के दिनों में। किंतु उसके लिए हमें कपड़ों को ठीक ठाक से झाड़ कर रखना चाहिए ताकि धूल मिट्टी हट जाए। हम अपने जरी वाले महंगे कपड़े जो होते हैं या ऊनी शाल जो होते हैं हमारे आदि को ड्राई क्लीन कराते हैं। ठीक है, चलो ड्राई क्लीन करते कपड़ों को पानी से नहीं बल्कि उसमें ग्रीज, अवशोषक तथा विलायक का प्रयोग किया जाता है। ग्रीस आपको पता ही होगा, जो चिकना चीज होता है ना, अवशोषक मतलब जो उसको ऑब्जर्व कर लेता है, विलायक मतलब मिलाने वाला। ठीक है, इससे जो कपड़े हमारे हैं वो सुरक्षित रहते हैं। मोटे सूती नायलॉन आदि कपड़ों की धुला, धुलाई पर हम घर पर ही कर लेते हैं। मतलब मोटे सूती कपड़े अगर है, नायलॉन का है, तो ऐसे ही हम घर पर ही इसके कपड़े को धुलाई कर लेते हैं। कपड़ों के घर पर धुलाई करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे धोने से पहले फटे, उधड़े या बटन टूटे कपड़ों की मरम्मत करें। रंगीन कपड़ों को सफ़ेद कपड़ों से छांट कर रख लेना चाहिए, नहीं तो वो रंगीन कपड़े क्या करेंगे, अपने कलर सफ़ेद कपड़े पर छोड़ देंगे। ये बहुत सी बेसिक सी बात है, आपको पता होगा। अपने वस्त्रों पर कई प्रकार के लेबल को लगे देखे होंगे, मतलब आपने वस्त्रों पर कई प्रकार के लेबल को देखे होंगे। इन लेबलों को ध्यान से पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि उस पर लिखा होता है ना किस तरह से धोना है, मशीन में या हाथ से या कैसे, क्योंकि उन सभी वस्त्र की किस्म, उसके साथ बरती जाने वाली सावधानियां तथा धोने के निर्देश जो है उस पर लिखे होते हैं। बहुत से कपड़ों पर दाग लगे होते हैं, जैसे आपका छोटा भाई पेंट करते समय कोई रंग लगा सकता है ना।
आप पेंट कर रहे हो या कुछ काम कर रहे हो, उसने रंग लगा दिया। या माँ रसोई में काम करते समय कपड़ों पर धब्बा लगा सकती है, जैसे आप खाना बना रही है तो हल्दी या कुछ ऐसे चीज़ होते हैं खाने के हमारे कपड़े पर आ जाते हैं ना। माँ रसोई में काम करते समय कपड़ों पर धब्बे लगा सकती है, पिताजी के स्कूटर की ग्रीस आदि हो सकती है ना। दागों को पहचान कर कपड़े धोने से पहले इन दागों को साफ किया जाना चाहिए। अलग-अलग तरह के कपड़ों कप, तरह के दागों को हटाने के लिए अलग-अलग तरह का तकनीक, टेक्निक का सहारा लेना पड़ता है। वैसे दाग हटाने के दो टेक्निक, टेक्निक होते हैं। पहला होता है स्पंजिंग और दूसरा होता है हमारा डिपिंग। स्पंजिंग को कहते हैं सोखना और डिपिंग को कहते हैं डुबाकर रखना। कपड़ों के दाग हटाने के, है ना, कपड़ों के दाग हटाने के बाद उनकी धुलाई की जाती है, ठीक है। धुलाई में भिगोना हो गया, रगड़ना हो गया, निचोड़ना, सुखाना, इस्त्री करना, जैसे चरण स्पर्श मतलब लेवल, पहले सबसे पहले भिगोएँगे, रगड़ेंगे, निचोड़ेंगे, सुखाएँगे, फिर प्रेस करेंगे, इस्त्री करेंगे। कपड़ों को साफ करने के लिए हम ब्रश से रगड़ सकते हैं या हाथ से भी रगड़ सकते हैं हम। कुछ लोग कपड़े धोने के लिए मशीन का यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, प्रयोग करते हैं, जिसमें श्रम नहीं लगता, मेहनत नहीं लगता। कपड़े मशीन में डाला, अपने आप धुल गया। ये तो बहुत छोटी बात है, आपको पता ही होगा। और कपड़े साफ भी हो जाते हैं। कपड़ों को धोने के पश्चात उनमें चमक व नयापन बनाए रखने के लिए कुछ परिसज्जा की ज़रूरत होती है, है ना। जैसे सूती कपड़ों को कलफ लगाना कहते हैं ना, और सफ़ेद कपड़ों पर नील या टिनोपॉल लगाना, रेशमी कपड़ों को कड़क करने के लिए स्टार्च लगाना, स्टार्च लगता है ना जो कपड़ा कड़क हो जाता है, कड़क करके फिर प्रेस करते हैं, अलग ही लुक आता है। चलो इसके अलावा हमें अलग-अलग प्रकार के कपड़ों को धोने के लिए अलग डिटर्जेंट व सावधानी की ज़रूरत होती है। जैसे रेशमी व ऊनी कपड़ों को ब्रश से नहीं रगड़ा जा सकता, बल्कि उन्हें हल्के हाथ से रगड़ना पड़ता है। कपड़ों की धुलाई के बाद उन्हें खंगाल कर, सुखा कर, इस्त्री करके रखना चाहिए, ठीक है। पाठगत प्रश्न नौ दशमलव एक की बात करें तो पहला क्वेश्चन है, मीना के पास गंदे कपड़ों से भरी एक टोकरी है, उसमें उसका रेशम का ब्लाउज, जरी वाली साड़ी, सूती कमीज, सूती पजामा व ऊनी शॉल है। आप इनमें से किन कपड़ों के लिए घर में धुलाई के लिए तथा इन कपड़ों को ड्राई क्लीन की सलाह देंगे और क्यों? देखो ये केस बेस्ड क्वेश्चन है, जितने भी केस बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ठीक है। आप क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन, लगभग थर्टी से फोर्टी परसेंट क्वेश्चन ऐसे आते हैं। चलो इसका आंसर देखते हैं फिर। इनमें से रेशमी ब्लाउज, सूती कमीज व सूती पजामे को घर में आसानी से धोया जा सकता है, जबकि जरी वाली साड़ी जो है, ऊनी शाल है, उसको ड्राई क्लीन करना होता है, ठीक है। प्रश्न दो, गर्मियों का मौसम शुरू हो गया है, आपको सर्दियों के कपड़े संभाल कर रखने हैं। आप अपने मित्र को क्या करने की सलाह देंगे ताकि उसके कपड़े साफ सुथरे रहें और अगले मौसम में सीधे प्रयोग किए जा सकें? तो आंसर है, ऊनी कपड़े तथा गर्म कपड़ों को संभाल कर रखने के लिए सबसे पहले सभी कपड़ों की जांच करें। जो कपड़े गंदे हैं ड्राई क्लीन या धोएं, जो ब्रश से रगड़ कर साफ होते हैं वही बात है जो नहीं है ना। रखने से पहले सभी कपड़ों को धूप लगाना चाहिए, धूप दिखाना चाहिए। जिस बैग या अटैची में कपड़े रखे जाते हैं, है ना, उसमें एक सूती साड़ी, उसमें एक सूती साड़ी बिछा लें। सभी कपड़ों को उसमें ठीक प्रकार से रखकर अटैची में एक सूती कपड़े के नेप्थलीन की गोली बांधकर डालें। जैसे गोली होती है ना, जैसे पुड़िया सी आती है, वो डालें ताकि उसके अंदर कीड़ा ना लगे, ठीक है। अब पाठगत प्रश्न जो है नौ दशमलव दो है, इसमें कह रहे बताएँ कि निम्नलिखित वाक्य सही या गलत, अपने उत्तर का औचित्य प्रस्तुत करना है। तो यहाँ पर पहला है विवरण में गंदे कपड़े व्यक्तिगत स्वच्छता के लिए हानिकारक होते हैं। गंदे कपड़े बिल्कुल सही बात है, तो अब हारी आने के आपकी व्यक्तित्व खराब हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप यहाँ से देख लोगे, पहले मैं क्वेश्चन देख लेता हूँ, आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सही गलत बताना है और इसका औचित्य बताना है, ठीक है। तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं, वीडियो को पॉज करके आप यहाँ से पूरे आंसर को अपनी कॉपी में नोट कर लें, ठीक है, या स्क्रीनशॉट ले लें। अब पाठ्यगत प्रश्न नौ दशमलव तीन में कह रहे हैं सही विकल्प जो टिक करना है। तो पहला क्वेश्चन है सफेद कपड़े पर चाय का पुराना दाग, नमक के पानी का प्रयोग करें, ग्लिसरीन में डुबो कर रखें, नींबू के रस में डुबोएँ, दाग पर बोरेक्स लगाकर उस पर उबलता हुआ पानी डालें। तो सफेद सूती कपड़े पर अगर चाय का पुराना दाग हटाना है तो आपको बोरेक्स लगाकर उबलते हुए पानी में डाल देना चाहिए, ये सबसे अच्छा तरीका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड पार्ट, रंगीन सूती कपड़े पर रक्त का पुराना दाग, मतलब अगर खून के धब्बे हैं तो नमक के साथ पानी का प्रयोग करना चाहिए। लिपस्टिक के दाग हैं तो आपको मिथाइल युक्त स्पिरिट से सोखें, ऐसे रख दें वो सोख लेगा। जंग के अगर दाग दाग हैं तो उसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, नींबू के रस से होता है वैसे ये। चलो तो इसका है नींबू के रस व नमक का प्रयोग करें। पॉलिस्टर के कपड़े पर नेल पॉलिश के दाग अगर होते हैं तो गुनगुने पानी तथा साबुन के साथ घोल में डुबोएँ। पाठगत प्रश्न नौ दशमलव चार है, यहाँ पर आपको फिलअप्स करना है। तो पहला क्वेश्चन है, कपड़ों को कुछ समय के लिए भिगोकर रखने से मैल को, है ना, रखने से मैल को करने में सहायता मिलेगी, हल्का करने में, चिपकाने में, स्थिर करने में। तो ऑब्वियस सी बात है हल्का करने में, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर देखो छः सात आठ, आठ क्वेश्चन है, ठीक है। इन सभी का आंसर आप यहाँ से नौ और दस, इन सभी का आंसर यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। चलो उसके बाद नौ दशमलव पाँच में टिक करना सही गलत है। तो रेशमी कपड़ों को धोने के लिए हल्के तरल साबुन का प्रयोग करें, तो बिल्कुल सही बात है, अभी भी हमने पढ़ा था। नेक्स्ट है, ऊनी कपड़ों को धोने के लिए ठंडे पानी का प्रयोग करना चाहिए, तो गलत है। गर्म पानी धोने से क्या होगा, उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, जिससे उस मोशन होगा और उसके डस्ट पार्टिकल मूव कर जाएँगे। ये थोड़ा फिजिक्स की लैंग्वेज है, तो आप अगर इसकी लैंग्वेज में देखेंगे तो क्या लिख रहा है, ऊनी ऊनी कपड़ों को धोने के लिए गुनगुने पानी का प्रयोग करना चाहिए। अच्छा, एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, कोई बात नहीं, आपको इतना ही लिखना पड़ेगा। थर्ड है, ऊनी कपड़ों को पानी में भिगोकर रखा जाता है, तो सही बात है, ठीक है। इस तरह से आप वीडियो को पॉज करें और इन सभी का टिक कर लें कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, और आपको पता भी होगा, इसलिए मैं इसको फटाफट आगे कर रहा हूँ। प्रश्न दो है, सही विकल्प का चयन करना है, तो कॉलम का और कॉलम ख में है, यहाँ पर आपको ये दिया हुआ है। पहला, गीले रेशमी व ऊनी कपड़े, उसमें कौन सा सही है ये बताना है आपको, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज पर चलते हैं जिसमें आपको मैं बता देता हूँ क्या क्या सही है। तो यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके आप इसको सही कर सकते हैं, ठीक है।
गतिविधि एक्टिविटी 9.1 है, इसमें कह रहे हैं कि वस्त्रों पर लगे तीन चार लेबलों को एकत्र करिए, मतलब कपड़े लीजिए उसमें तीन चार लेबल अलग अलग कपड़ों से निकालिए और अध्ययन कीजिए। जैसे कार्डिगन यहाँ पर है जिसपे लेबल है, इस पे लिखा है देखो इंडस्ट्रीज का नाम है, वेबसाइट है उसकी, मेड इन इंडिया है, एक्रेलिक 80% है और वूल है 20%। कोल्ड वॉश में करना है आपको, वॉश डार्क कलर्स है ना, colours, do not bleach, do not not ring, है ना। तो ये सारे यहाँ पर कंडीशन लिखे हैं। इसका मतलब क्या है, कह रहा है कि वस्त्र के घटक दिए हुए हैं, जैसे देखो यहाँ पर क्या क्या चीजें हैं, उसके बाद धोने और सुखाने के निर्देश दिए हुए हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अपने हिसाब से उसको और भी बताना है। तो सिल्क का सूट है, वहां पर आपने लिखा है, देखा कि वहां पर लिखा है only dry clean. Silken shirt लिया, वहां पर लिखा है wash in cold water, do not bleach, है ना। तो इस तरह से आपको यहाँ पर देखना है। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं हम। गतिविधि 9.3 है, इसमें कह रहे हैं शाइना के एक साक्षात्कार के लिए, है ना, एक बहुत ही सुंदर रेशमी सफेद सूट पहना। शाइना ने साक्षात्कार के लिए, इंटरव्यू के लिए एक अच्छा सा सूट पहना रेशमी का। पूरे समय अपने सूट का ध्यान रख रही थी कि कहीं गंदा ना हो जाए, नहीं तो सामने जाके जो जो इंटरव्यूअर होगा उसके सामने तो बेइज्जती सी हो जाएगी, ऐसा फील करते हैं ना, इसलिए ऐसा उसे लग रहा था, इसलिए बार बार कपड़े को देख रही थी। साक्षात्कार के पश्चात जब वह घर आई तो अपने कपड़े बदले, अपने सूट की तरह तह लगाते उस समय उसने देखा कि उसके सूट में तरी का दाग लगा हुआ है। तरी का मतलब जो सालन होते हैं ना, सब्जी खाते हैं उसमें जो गीला पोर्शन होता है लिक्विड वाला, उसको तरी कहते हैं, इंग्लिश में सलीमा कहते हैं इसको, ठीक है। वह बहुत थक गई थी, इसलिए टेलकम पाउडर डाला और, है ना, उसे कुछ समय के लिए वैसे ही छोड़ दिया। उसके बाद तत्पश्चात उसने सूट को गर्म गाढ़े डिटर्जेंट के घोल में एक घंटे तक के लिए रखा, ठीक है। उसने अपने सूट को सूखने के लिए तार डाल दिया, लेकिन सूखने के बाद भी दाग बना रहा, हटा नहीं, हल्का हो गया था थोड़ा सा, है ना। उसके बाद उसने दाग वाले हिस्से पर हाइड्रोजन पेरोक्साइड लगाया, इससे दाग गायब हो गया। इसके बाद उसने सूट को पानी में कई बार धोया ताकि रसायन के कण, मतलब जो केमिकल डाला था ना हाइड्रोजन पेरोक्साइड, उसके कण भी निकल जाए, नहीं तो अगर वो अंदर रह जाएंगे तो कपड़े को कमजोर कर देंगे, मतलब उसके धागे को कमजोर करके कर देंगे तो कपड़ा क्या फट जाएगा। और उसे छांव में सुखाया। दाग को निकालने के लिए साइना द्वारा अपनाई गई प्रक्रिया के सभी चरणों की एक सूची बनाना आपको अब बताना है कि ये प्रक्रिया सही है गलत है, और अपने जो उत्तर दोगे उसमें तर्क भी बताना है। तो यहाँ पर चरण सही गलत कारण बताना है, तो आप यहाँ से वीडियो को पॉज करके देख लें, ठीक है। चलो गतिविधि 9.4, इसमें कह रहे हैं सर्दियों की एक शाम को वेंकट ने खादी का एक बहुत सुंदर कुर्ता पहना और एक पार्टी में चला गया। उसने पार्टी का पूरा आनंद लिया। पार्टी के वापस जब आया तो बारिश शुरू हो गई और उसका जो कुर्ता था थोड़ा सा भीग गया, ठीक है। अच्छा, चूंकि वह उसका पसंदीदा कुर्ता था इसलिए उसने तुरंत उतार दिया, है ना, उसकी तह लगाई और अलमारी में रख दिया। देखो भीगा था तब भी रख दिया। कुछ दिनों के बाद जब उसने कुर्ता बाहर निकाला तो देखकर आश्चर्य हो गया कि कुर्ते में तो दाग लगे हुए हैं। तो उसने क्या किया, सफेद पाउडर नुमा पदार्थ लगा था, है ना, इसके बाद इसके बाद क्या है, उसमें से दुर्गंध भी आ रही थी। वेंकट दुखी हुआ क्योंकि उसका पसंदीदा कुर्ता था, है ना, जो कि खराब हो रहा था, खराब हो चुका था। व्यक्तिगत संपर्क कार्यक्रम के दौरान अपने मित्र तथा अन्य प्रशिक्षार्थियों, है ना, से इस समस्या पर चर्चा करें, उत्तर लेना। पहला है, आपको क्या लगता है कि वेंकट के कुर्तों के साथ क्या गलती हुई? ठीक है, तो ये तो आपका आ गया पहला। उसके बाद अब दूसरा देख लेते हैं, यदि आप इस स्थिति में होते तो अपने, है ना, आपने अपने खादी के कुर्ते को बचाने के लिए क्या किया होता? तो पहला है, उसे गीला कुर्ता नहीं रखना चाहिए था, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, दूसरा है बचाने के लिए क्या करना था, तो पहले गीले कुर्ते को सुखाने के लिए डालता है अलमारी में, जो ये सब गोल, ओ सॉरी, सब गोल कह रहा हूँ, फिनोफ्थेलिन की जो गोली होती है, नीम युक्त कह सकते हो, वो रखते हैं ताकि फफूंदी उसमें ना लगे। पाठांत प्रश्न है, धुलाई शब्द का वर्णन करना। तो धुलाई जो है एक अर्थ, शब्दों को धोकर उसका मैल निकालना, उसकी परिसज्जा करना और उसे संभाल कर रखना को हम धुलाई कहते हैं। दाग क्या है, आप दागों को किस प्रकार वर्गीकृत करेंगे? तो किसी अन्य वस्तु के संपर्क में वस्त्र पर लगा कोई अवांछित निशान, अवांछित मतलब जो हमारे इच्छा के हिसाब से नहीं होता, हम हटाना चाहते हैं, है ना, उसको हम अवांछित कहते हैं। अच्छा, दागों को उनके मूल रूप के आधार पर वर्गीकृत वर्गीकृत किया जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर श्रेणी में बताया गया, वनस्पति दाग अगर है तो चाय, कॉफी, फल, चिकना है तो मक्खन, घी, तेल, है ना, करी, करी वही है जैसे अंडा करी होता है, लिक्विड वाला पोर्शन, जूता पॉलिश, ठीक है। पशु दाग है तो रक्त, दूध, अंडा हो गया। खनिज है तो जंग लग जाएगा जिसको रस्टिंग कहते हैं। विविध दाग जैसे रंग लग गया, व्हाइट में आपने कलर कपड़े डाल दिए तो कलर कपड़े का जो कलर होता है वो व्हाइट कपड़े में चला गया। घास का हो गया, पसीना हो गया। नेक्स्ट है सूती कपड़ों से निर्मित दागों को निकालने के लिए चरण बताना। तो घी, नेल पॉलिश, लाल स्याही, घास पान। तो यहाँ पर आप इसका आंसर देख लें कैसे क्या होता है। वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, ठीक है। चलो, आप सफ़ेद सूती कपड़े किस प्रकार साफ करें, कारण बताना। तो सबसे पहले तो भिगोगे आप, भिगोने से मैल जो है जल्दी से छूट जाता है। सफ़ेद कपड़ों और बहुत मैले कपड़ों को साबुन में, साबुन के घोल में भिगोया जाता है। भिगोने से कपड़े धोने में समय और मेहनत कम लगती है। कपड़े भिगोते में क्या होता है, ध्यान रखना चाहिए। इन्होंने क्या बताया था कि जब अगर आपके क्या है गंदे कपड़े हैं, आप भिगो के रख दोगे तो ये जो गंद निकलने की जो पॉसिबिलिटी है वो जल्दी हो जाएगी, मतलब मेहनत कम लगेगा आपका। तो देखते हैं क्या क्या भिगोने के लिए पर्याप्त पानी का प्रयोग करना चाहिए। ये सब बेसिक सी बातें हैं। मैं तो कहता हूँ आप खुद ही वीडियो को पॉज करके इसका आंसर लिख लो, ज़्यादा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मैं पढ़ाऊंगा बोर ही हो जाओगे आप। चलो सेकंड देखते हैं धुलाई। बहुत मैले और सफ़ेद वस्त्रों में गर्म वस्त्रों को गर्म पानी में और रंगीन वस्त्रों को ठंडा पानी, ताकि उनका रंग फीका ना पड़े, है ना। वैसे धोइए। धोने के लिए घर्षण विधि अपनाइए, बहुत पैसे बहुत मैले हिस्सों पर अतिरिक्त साबुन लगाइए और हाथ या ब्रश से ज़ोर से रगड़िए। कड़े हुए सूती वस्त्रों की धुलाई करते समय उन्हें ब्रश पर कपड़ा लपेट कर रगड़िए, इससे ब्रश का प्रभाव जो है कम पड़ेगा। बिल्कुल सही बात है। हाँ, सफ़ेद वस्त्रों के लिए गुनगुना पानी जो है वो करिए। खंगालना है, खंगालने में बताया गया इसी तरह से। और कड़ा करना, कड़ा करने के लिए हम क्या करते हैं, अभी भी हमने वहां पर देखा था, ठीक है, कलफ लगाते हैं हम। उसके बाद पहले कलफ पाउडर जैसे मैदा हो गया, अरारोट हो गया, अरारोट ही ज़्यादा यूज होता है, जैसे रिवाइव आपने नाम सुना होगा, रिवाइव जो है अरारोट का ही होता है, अरारोट लगा के उसे कड़क कर देते हैं। कलफ इस प्रकार लगाना है, आप देख लो यहाँ पे थोड़ी सी चिमटी में है ना, क्या है, चिलमली में थोड़ा सा कलफ डालिए और अच्छी तरह से पानी में मिलाइए। बेसिक सी बातें हैं वैसे मेरे अकॉर्डिंग, आप इसे पढ़ सकते हो। नेक्स्ट है नील लगाना। नील लगाने के लिए, नील के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले पानी में आप हल्का सा डालिए नील और उसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए ताकि नील जो है पूरे पानी में आ जाए। फिर उसके बाद कपड़ा उसमें डाल दीजिए, फिर कपड़ों को चारों तरफ अच्छे से घुमा लीजिए, पूरा हर हर एक पोर्शन पे जो है नील लग जाए। फिर उसको निकाल कर, है ना, थोड़ी देर बाद निकाल कर झटक के, है ना, निचोड़ के पानी फिर आप सुखाने के लिए रख दीजिए। इस तरह से यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। चलो आ, सुखाना सुखाना तो <laughs> सुखाना क्या पढ़ूँ मैं, आप तो कर ही सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन देखते हैं फिफ्थ, उसका आंसर थोड़ा सा आप यहाँ से देख सकते हो। कृत्रिम कपड़ों की धुलाई सूती कपड़ों की धुलाई से किस प्रकार भिन्न होती है, ठीक है। तो नायलॉन, पॉलिस्टर, एक्रेलिक वस्त्रों की कृत्रिम वस्त्र कहा जाता है, ठीक है। तो सूती कपड़ों की तरह नहीं होता, काफी अलग होता है ऐसे। इसमें कृत्रिम कपड़ों को गर्म पानी में भिगाया जाता है क्योंकि इनमें सिलवटें पड़ जाती हैं, ठीक है, मतलब उसमें सिलवट समझते होगे, धार आ जाता है। इनको सूती वस्त्रों को भांति तेज नहीं रगड़ा जा सकता, बल्कि हाथ से दबाव डालकर रगड़ा जाता है। इन्हें कसकर नहीं निचोड़ते वरना इनमें सिलवटें पड़ जाती हैं। इन कपड़ों को हैंगर में ही सुखाना चाहिए। तो बेसिक सी बात है, आप देख सकते हैं इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैली ने एक सफ़ेद ऊनी कार्डिगन खरीदा। दो बार पहनने के पश्चात उसने इस कार्डिगन अन्य कपड़ों के साथ वॉशिंग मशीन में धोया। धुलाई के बाद कार्डिगन में होने वाले प्रभाव और कारणों को लिखना है, तो आप यहाँ से देख लीजिए। कार्डिगन जो है चौड़ा और आकार बिगड़ जाता है उसका, वही लिखा हुआ है। सातवां प्रश्न है, रहमान अपने चमकदार छपाई वाले रेशमी स्कार्फ को घर पर ही धोना चाहता है, उसे इसकी सही प्रक्रिया बताना है आपने। तो पहला है, सबसे पहले स्कार्फ को गुनगुने या ठंडे पानी में हल्के साबुन से धोना चाहिए। इसके इसे हल्के हाथ से दबाव कर रगड़ना चाहिए, है ना। साबुन को पूरी तरह से निकालने के लिए अच्छी तरह खंगालें हम। इसमें मोड गम अरेबिक जिसे कहते हैं लगाकर छांव में सुखाने के लिए टांग दें। इसमें हल्की नमी रहने पर इसे प्रेस करें प्रेस करें।
अब यहाँ पर कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि आपको आना चाहिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पहला है धुलाई किसे कहते हैं, चार चरण लिखना। तो अभी धुलाई आपने देखा था, ठीक है। उसके बाद इसके चार चरण देख लेते हैं। देखो धुलाई हो गया, उसके बाद मरम्मत करना पहला हो गया, दूसरा हो गया धब्बा हटाना, तीसरा छटाई, तीसरा भिगोना, ठीक, चौथा सॉरी। दूसरा क्वेश्चन है धब्बे छुड़ाते समय ध्यान रखने वाली नौ सावधानियां बतानी है। तो नौ सावधानियां आप यहाँ से वीडियो को पॉज कर करके लिख लें। ये छह सावधानियां हो गई, उसके बाद ये पूरी की नौ सावधानियां हो गई, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पर। वैसे ये सेकंड लास्ट पेज है ये। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन में कह रहे हैं चिकनाई तथा नेल पॉलिश या बूट पॉलिश के धब्बे किस प्रकार दूर करोगे। तो मक्खन, घी, तेल, वसा यहाँ पर दिया हुआ है और सफ़ेद ये सारा दिया हुआ है यहाँ पर। उसके बाद कमेंट है, जब धब्बा ताज़ा हो तो टेलकम पाउडर लगाना चाहिए, कुछ घंटे तक उसे पड़ा रहने देना चाहिए। फिर पाउडर को ब्रश से साफ करके धब्बा मिटाने में जो है सहायता मिलती है। उसके बाद यहाँ दूसरा धब्बे सफ़ेद वाले कपड़े यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद चौथा प्रश्न है आपका यहाँ पर कि कपड़े धोने की जो चार विधियां हैं उसको बताना आपने। तो पहला है घर्षण विधि, रगड़ की, हाथ से रगड़ कर धोना, ठीक है। अब घर्षण विधि विधि जो है मजबूत वस्त्रों को घर्षण करके है ना किया जाता है, हाथ से रगड़ कर जिसमें कर सकते हो, प्लास्टिक के ब्रश से रगड़ कर सकते हो, और क्या डंडे से कूट कर करते हो जैसे धोबी घाट पे होता है। फिर उसके बाद चूसण विधि है, ठीक है। इस विधि से तौलिए जैसे उन वस्त्रों के लिए प्रयोग किया जाता है जिन्हें बुनाई रोएदार होती है। रोएदार अगर बुनाई होती है तो चूसण कहते हैं उसको, है ना, चूसण विधि होता है, ताकि उस पर ब्रश अगर हम ना मतलब अगर हम उसे ब्रश करेंगे तो उसके अंदर रोएदार है ना झुर्रियाँ निकल जाएंगी, इससे वो खराब हो जाएगा। तो टब में सा, साबुन का घोल लगा के उसके अंदर डाल देना चाहिए, है ना, ये वो है। उसके बाद हल्के दाब से धुलाई है, ठीक है। रूस ये सारा रेशमी हो गया, ऊनी हो गया, रेयान हो गया, ये सारे जो है ऐसे होते हैं। उसके बाद है मशीनों से धुलाई, बेहतर पता है आपको, वॉशिंग मशीन। फिफ्थ क्वेश्चन है सिंथेटिक वस्त्रों की धुलाई के समय धुलाई की प्रक्रिया बताना है आपने। नायलॉन, पॉलिस्टर, एक्रेलिक, सामान, कृत्रिम, सिंथेटिक होते वस्त्र। ये न्यूनतम देखभाल वाले वस्त्र भी होते हैं क्योंकि उनकी धुलाई के लिए न तो किसी विशेष साबुन की आवश्यकता होती है और न ही धोते समय किसी विशेष सावधानी की होती है। इन पर इस्त्री करने की भी आवश्यकता नहीं होती, ठीक है। कैशमी लॉन एक एक्रेलिक रेशा है, धागा है, अधिकतर इसका उपयोग जो है स्वेटर बनाने के लिए किया जाता है और इसे अक्सर लोग ऊन समझ बैठते हैं। तो कैशमिलॉन को आप ऊन ना समझना। कैशमिलॉन, नायलॉन, पॉलिस्टर वस्त्रों की धुलाई करते समय बरती जाने वाली सावधानियां हैं, आप यहाँ से देख लें क्या करना है। पहले हम पढ़ चुके हैं इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि वीडियो बहुत बड़ी ना हो जाए और आप बोर ना हो जाए, ठीक है। आप इसे छः पॉइंट है लिख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है कपड़ों की देखभाल कैसे की जाती है, ये तो बहुत ही बेसिक सी बात है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशमी वस्त्रों की धुलाई की प्रक्रिया का वर्णन करना है। तो देख लेते हैं यहाँ पर भिगोना है, फिर द्रव साबुन क्या क्या लगा के सारा कुछ यहाँ पर नौ प्रक्रिया, उसके बाद सावधानियां हैं यहाँ पर चार, ठीक है। तो ये चैप्टर इतना ही था, उसके बाद मिलेंगे हम फिर नेक्स्ट चैप्टर में, जिस चैप्टर नंबर टेन में।